हैलो एवरीवन वेलकम बैक टो मैं चैनल फ्रेंड मैं हूँ प्रतिमा मैं आज आप लोग साद शेयर कने जा रही हूं एक ऐसा फेस मास्क जो कि इस समर के लिए बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है और वो फेस मास्क जो है वो आपके किचन में अविलेबल चीजों के साथ ब बहुत ज़्यादा एकने हैं जिनकी स्कीन एकने पॉर्ण स्कीन है उनके लिए यह फेस मास्क अमेजिंग वाला फेस मास्क है क्योंकि यह नेचरल इंग्रेडियंट के साथ बनेगा और यह मास्क आप अपने फेस पर अप्लाए करोगी तो वह जो चीजों के साथ में शेयर कर भी तो उसके लिए चलिए देख लेते हैं कि ऐसे मास्क है जो आपके एकने को बहुत ज़्यदा रहात देगा बहुत ज़्यदा प्रप्रपरेटिक के साथ आपके अपने में जो इचेन होती है जलन होती है वह सारे प्रॉब्लम का सिलूशन है तो आपको लेना है एक साफ तरह प्लेट प्लेट पहले एक टी स्पून एक टेबल स्पून ड़ी डाले दही जो होता है उसमें बहुत सारे मैंगनेशियम पॉटेशियम होते हैं साथ में वह हमारे फेज के लिए बहुत अच्छा होता है अगर आपको इस सवर में संबल्ब्ण की प्रॉबल्म हो गई है या आपकी स्कीन बहुत ज़दा ड्राय है डाक सर्कल की प्रॉब्लम है तो दही ये सारे काम करता है कि आपके ये सारी प्रॉब्लम से आपको चुटकारा दे सके इसलिए हम यहां पर यूज कर रहे हैं दही दैनिस में हमने यूज किया है हनी हनी में जो होती है वो कुलिंग हमारे वेट लॉस के बहुत अच्छा उट्याइजर कम करता है हिसलिए यहां पर हम यह फेसफेक बनानने के लिए दही और हनी का तो के बाद अपने ये व्लूदे मास्क कान थे बगैर कर लेना हो पंदरा मिनट और यह मास्क चैरे चेहरे पर सुखने के बाद धो लेना है याद रखे कि आपका फेस इसको लगाते हो तो आप अपने स्कीन में खुदी चेंजिस देखोगे जो कि बहुत ही अच्छी चेंजिस होगी तो आप इस मास्क को जरूर अपलाए करें और मेरे साथ जरूर शेयर करें कि आपको ये मास्क कैसा लगा अगर आपको ये मास्क अच्छा लगे तो मेरे साथ जरूर इस कमेंट बॉक्स में आप बताना कि आपके लिए ये मास्क हेलफुल है या नहीं क्योंकि ये मास्क जो है जिनको नहीं है और जिनको है वो उनके साथ जरू शेयर करे ताकि उनको भी इस वीडियो का जो फायदा है वो मिल सके इस मास्क का जो फायदा है वो मिल सके तो गाइस अगर आपको लगता है कि ये वीडियो हेलफुल है तो इस वीडियो को लाइक कर दे चैनल को सस्क्राइब कर दे और जो बेल आइकन का बटने उसको भी क्लिक कर दे ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट इस सरह से मिलते रहें और मैं मिलती हूं आपसे एक नए वीडियो के साथ नए helpful वीडियो के साथ तब तक के लिए Bye Bye, Take Care, Stay Safe, Stay Happy